हेलो फ्रेंड्स, मैं सपना Sapna Home Recipes में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ lauki ke kofte। नरम नरम और सॉफ्ट सॉफ्ट lauki ke kofte। आप पहली बार में अगर इस तरह से बनाएंगे तो पहली बार में ही परफेक्ट lauki ke kofte बना लेंगे। तो हम बहुत ही आसान तरीका से बताए हैं lauki kofta बनाना। यकीन मानिए अगर इस तरह से एक बार अगर lauki ke kofta बना के आप खा लेंगे ना तो पूरे सप्ते में दो बार ज़रूर बनाइएगा और भारी नहीं लगेगी। जो lauki kofta बनाना है कैसे बनाऊंगी, बहुत समय लगता है। बहुत ही आसान तरीका, कम समय में ब-, मैं बताई हूँ lauki ke kofta बनाना, बहुत ही टेस्टी। तो चलिए मैं आज बना के दिखाती हूँ रियल में जो कैसे बनती है बहुत ही कम समय में lauki ke kofta। उसके लिए हम एक लौकी लिए हैं, बिल्कुल ताज़ी लौकी होनी चाहिए। तो लौकी हम ताज़ी लिए हैं, इसको हम छील लेंगे। अब पहले धो लिए थे लौकी को, उसके बाद हम छील लेते हैं लौकी को इस तरह से। लौकी को छीलने के बाद हम फिर धो लिए हैं और हम क्या करेंगे, अब बीच से कट लगा लेंगे इस तरह से। बीच से कट लगा लेते हैं। छोटे वाले कद्दूकस लिए हैं क्योंकि इससे पतले पतले निकलेंगे लौकी कद्दूकस होके, इसलिए मोटा नहीं होना चाहिए कद्दूकस लौकी। तो देखिए हम इस तरह से इसमें लौकी में ज़्यादातर पानी निकलता है तो हम ना पानी को निचोड़ के निकाल लेंगे। आप कपड़े में डाल के भी पानी निचोड़ के निकाल सकते हैं। मैं हाथ से ही दबाते हुए निकाल दी हूँ सारे पानी को और एक बर्तन में रख ली हूँ। ये परात है, इसमें रख ली हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक और लहसुन के पेस्ट। उसके बाद मैं डाली हूँ दो चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। उसके बाद हम मैं आधी छोटी चम्मच से हल्दी पाउडर और ये चाट मसाला है, अगर आपके पास छोले मसाला है तो वो भी आप डाल सकते हैं इसमें। थोड़ा सा गरम मसाला और ये लाल मिर्च पाउडर स्वाद के लिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे बेसन। तो हम छोटे कटोरा से एक कटोरा बेसन लिए हैं, इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके बेसन ऐड करेंगे और मिलाते जाएंगे। एक बार में सारे बेसन को नहीं मिलाना है। और देखिए हम इस तरह से मिलाते गए हैं। एक एक चम्मच, पहले हम चार चम्मच डाले थे, उसके बाद एक एक चम्मच करके डालती जा रही हूँ और मिलाती जा रही हूँ इसको इस तरह से। तो देखिए हम मिला के तैयार कर लिए हैं बेसन। थोड़ा सा बेसन रख दिए हैं कटोरा में, बाद में हम डालेंगे इसमें। तो उसके बाद हम एक चम्मच डाले हैं इसमें तेल, सरसों ऑयल। उसके बाद हम स्वाद अनुसार नमक। तो ये चीज़ आप ध्यान ज़रूर रखिएगा, नमक आपको सबसे लास्ट में डालनी है क्योंकि लौकी में वैसे भी पानी बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो नमक डाल देंगे पहले तो जो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा, फिर बेसन ज़्यादा लगेगा और बिल्कुल भी स्वाद नहीं आएगा। तो देखिए इस तरह से सारे मसाला को मिक्स करते हुए ये गोल गोल सा हम बड़ी जैसा बना लेंगे, करी बड़ी जैसे बनाते हैं, नींबू आकार में गोल होना चाहिए बिल्कुल कोफ्ता का। देखिए उसके बाद कढ़ाई चढ़ा दिए, उसमें डाले हैं सरसों ऑयल 200 ग्राम। ऑयल को हम मीडियम फ्लेम में ही गर्म करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कोफ्ते और कोफ्ते को हम ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और जब हम डालेंगे इसमें सारे कोफ्ते, उसके बाद हम दो मिनट तक इसमें टच नहीं करेंगे। दो मिनट के बाद ही इसको चलाएंगे हम इस तरह से। मीडियम फ्लेम में ही आपको पकाना है इसे।
तो इस तरह से हम क्या किए हैं, दो मिनट के बाद इसको चम्मच से पलट रहे हैं। तो देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है, इसलिए चम्मच से ही इसको उल्टाना पलटाना होता है, क्योंकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट ज़्यादा होता है इसलिए। तो देखिए किस तरह से मैं निकाल रही हूँ इसको तल के, बिल्कुल ब्राउन फ्राई कर ली हूँ और निकाल ली हूँ। अब हम इसको एक कट करके दिखाती हूँ अंदर तक कैसे पक के रेडी हो गया है कोफ्ता अच्छे से। तो देखिए अंदर तक पका है कोफ्ता, बहुत ही बढ़िया पक के रेडी हुआ है। चलिए अब हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाला के लिए हम दो प्याज काट के लिए हैं, एक हरी मिर्च है, चार पाँच लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक के टुकड़े, दो टमाटर है। अब पहले हम प्याज और लहसुन की पेस्ट बनाएँगे, ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसके बाद हम इसका पेस्ट बना लेते हैं दरदरा सा। तो देखिए हम दरदरा सा पेस्ट बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं। उसके बाद हम टमाटर और प्याज, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना लिए हैं एक साथ इस तरह से। तो फिर इसको भी हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में। उस अब हम गैस के फ्लेम जला के फिर से कढ़ाई चढ़ाए हैं। उसमें दो चम्मच तेल डाले हैं बड़े चम्मच से। उसमें डाले हैं जीरा साबुत एक चम्मच और एक तेजपात को दो टुकड़े करके उसको हम अच्छे से पकाएँगे। ये फोड़न के लिए है, इसको हम अच्छे से पका लेंगे और ऑयल ज़्यादा नहीं डालना है, अभी के समय में कम ही ऑयल डालना है। उसके बाद हम प्याज और ये लहसुन की पेस्ट डालेंगे, उसको पकाएँगे अच्छे से। जब तेल ऊपर आ जाए प्याज से तो समझ जाइए जो प्याज फ्राई होके रेडी हो गया है, क्योंकि अभी दिखेगा नहीं, इसमें हमें हल्दी नहीं डाली हूँ, हल्दी डालने के बाद ही ऑयल दिखता है। तो चलिए अब हम इसमें दो चम्मच डाले हैं धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, ये चाट मसाला और ग्रेवी के लिए मैं डाली हूँ इसमें पनीर मसाला एक चम्मच बड़े चम्मच से, और इसमें डाले हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालें आप। उसके बाद हम इसमें डाल दिए हैं टमाटर की पेस्ट, टमाटर की पेस्ट डाले। उसके बाद हम इसमें डाले हैं हरी मिर्च और अदरक की पेस्ट। अब इसमें जाएगा बचा, जो हम बचा के रखे थे बेसन, वो डालूँगी। बेसन डाल के हम इसको अच्छे से तेल ऊपर आ जाने तक फ्राई करूँगी, पूरे ब्राउन हो जाए मसाला तभी समझ जाएँगे जो फ्राई होके रेडी हो गया है। अब देखिए इसमें हम कसूरी मेथी डाल के थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें लाल मिर्च पाउडर। सॉरी हम पहले डाल दिए थे, बताना भूल गए थे, इसलिए हम बता रहे हैं। लाल मिर्च पाउडर भी डाले हैं इसमें हम। मसाला फ्राई होके रेडी हो जाए तो इसमें डालें आप एक गिलास पानी। आप ग्रेवी के लिए पानी डाल रहे हैं इसमें। अब ग्रेवी आप कम या ज़्यादा बना सकते हैं, तो हम पूरा थिक ग्रेवी बना रहे हैं, आप थोड़ा पतला भी बना सकते हैं। बहुत सारे लोग ज़्यादा थिक खाते हैं या नहीं तो फिर पतला ही खाते हैं, तो हम थोड़ा थिक बनाए हैं, आप पतला भी ज़्यादा पानी भी डाल सकते हैं, आप अपने हिसाब से डालें पानी इसमें ग्रेवी के लिए। उसके बाद ग्रेवी को हम एक मिनट पका लेंगे हाई फ्लेम में, और पकने के बाद ऑयल अगर ऊपर आ जाए ग्रेवी के तो समझ जाइए जो ग्रेवी तैयार है। फ्रेंड्स हम फिर से ऑयल इसमें ऐड नहीं किए हैं, मसाला भूनने का तरीका अलग था इसलिए लगता है हम थोड़ा ऑयल ज़्यादा डाले हैं। उसके बाद हम सारे कोफ्ते के पीसेस को डाल दिए हैं और एक दो मिनट ढक के पका लिए हैं। तो देखिए कोफ्ता रेडी हो गया है बनके। फ्रेंड्स, अगर आप कोफ्ता बनाने को सोच रहे हैं तो इसी तरह से एक बार ज़रूर बनाइएगा आप अपने घर में। बहुत ही कम सामग्री में, बहुत ही कम समय में, बहुत ही टेस्टी कोफ्ता बना के तैयार हो जाएगा पहली बार में ही। तो चलिए हम आज का रेसिपी आपको बता दिए हैं, तो ज़रूर पसंद आई होगी आज की रेसिपी। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे में एक लाइक का बटन है, उसे प्रेस करना ना भूलिएगा। चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा हर रोज़ नए वीडियो देखने के लिए। तो अगर आपको पसंद आई हो वीडियो तो ज़रूर बताइएगा कमेंट में कैसा लगा मेरा रेसिपी, कैसा बनाए हैं हम आज का ये कोफ्ता, और ज़रूर कीजिएगा कमेंट, इससे मोटिवेट मिलती है और पता चलता है सबको पसंद आ रहे हैं मेरे वीडियो और हम चैनल चला सकते हैं। अब अगर मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, फिर से बोलते हैं, और फैमिली नंबर को शेयर भी कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, बाय बाय।